बच्चों, आज हम लोकतंत्र पर आधारित कुछ प्रश्न दिए हुए हैं जो कि कार्टून के अंतर्गत दिए गए हैं। इन प्रश्नों को हम पढ़ेंगे और उनके जवाब आपको दिए जाएँगे। तो सबसे पहले आज के इस वीडियो में हम शुरू करेंगे कुछ लोकतंत्र पर आधारित प्रश्न, ठीक है। अब आप देखिए, सबसे पहले ये क्या प्रश्न पूछ रहा है, लोकतंत्र पर है, आप ध्यान देंगे। मैंने तो ये भी सुना है कि लोकतंत्र एक ऐसी व्यवस्था है जहाँ लोकतंत्र, लोक पर तंत्र हावी रहता है। इसके बारे में आपकी क्या राय है? ठीक है, अब आप इसका आंसर सुनिए। मेरे दृष्टिकोण से ये कहना बिल्कुल निराधार है कि लोकतांत्रिक व्यवस्था में लोक पर तंत्र हावी रहता है। क्यों? क्योंकि लोकतंत्र में जनता जो है वो अपनी पसंद की सरकार चुनने के लिए स्वतंत्र है। अपनी पसंद की सरकार चुन सकती है जनता, उसके लिए वो आज़ाद है, किसी प्रकार का जनता पर कोई प्रेशर नहीं होता। वह अपने कार्यों के लिए जनता के प्रति उत्तरदायी होती है, इसलिए लोक पर तंत्र हावी रहता है। ठीक है, इसके बाद अगला देखिए, रिबियांग के बारे में देखिए आप कि रिबियांग स्कूल से घर गई और उसने लोकतंत्र के बारे में कुछ अन्य प्रसिद्ध व्यक्तियों के कथनों को किया। इस बार उसने इन उक्तियों को कहने या लिखने वाले के नाम का उपयोग नहीं किया। वे चाहती है कि आप भी इन्हें पढ़ें और बताएँ कि उक्तियाँ कितनी अच्छी है और उपयोगी है। ठीक है, सबसे पहले हम एक एक करके एक एक लाइन पढ़ेंगे और उसको एक्सप्लेन करते जाएँगे। सबसे पहली लाइन देखिए कि लोकतंत्र हर व्यक्ति को अपना शोषक आप बन जाने का अधिकार देता है। लोकतंत्र हर व्यक्ति को अपना शोषक आप बन जाने का अधिकार देता है। इस लाइन का मतलब क्या है? अगर हम टिप्पणी करें इसके बारे में तो ये है कि कुछ हद तक ये जो विचार है वो सही है। हम जिस प्रतिनिधि का चुनाव करते हैं वही आगे चलकर हमारा दमन करता है, शोषण करता है। लेकिन बच्चों, ये लोकतंत्र का दोष न होकर ये व्यक्ति का दोष होता है। इसमें लोकतंत्र की कोई गलती नहीं है, ठीक है, इसमें व्यक्ति का दोष है, क्योंकि आप जैसा व्यक्ति चुनोगे वैसी ही सरकार आपको मिलेगी। तो ये आप पर डिपेंड करता है। लोकतंत्र का इसमें कोई दोष नहीं है। ये विचार लोकतंत्र के दुरुपयोग को दर्शाता है कि आपका जो शोषक है वो आप पर हावी हो रहा है। समझ में आया? फिर सेकंड लाइन देखिए, लोकतंत्र का मतलब है अपने तानाशाहों का चुनाव करना, अपने तानाशाहों का चुनाव करना, पर उन्हें उनके मुंह से अपनी इच्छा की बातें सुनने के बाद। मतलब आप इस लाइन से सहमत हैं क्या कि क्या कह रहा है, लोकतंत्र अपने तानाशाहों का चुनाव करना, और उनके मुँह से उनकी इच्छा की बातें सुनना, आप इस लाइन से सहमत हैं? मेरे हिसाब से ये लोकतंत्र के सिद्धांत के ही खिलाफ है, क्योंकि लोकतंत्र कभी तानाशाह चुनने का परमिशन नहीं देता। ऐसे विचारों की लोकतांत्रिक समाज और शासन में कोई इम्पोर्टेंस नहीं है, कोई उपयोगिता नहीं है। हमें ऐसा लोकतंत्र नहीं चाहिए जिसमें हम तानाशाहों का चुनाव करें। ठीक है, तानाशाह वर्ड आने का मतलब है यहाँ राजतंत्र की बात चल रही है, क्योंकि राजतंत्र में ही आप राजा की तारीफ कर सकते हैं और उसके सामने उसकी कोई भी बुराई नहीं कर सकते हैं, लेकिन लोकतंत्र में ये सब कुछ नहीं होता। व्यक्ति की न्यायप्रियता लोकतंत्र को संभव बनाती है, लेकिन अन्याय के प्रति व्यक्ति का रुझान लोकतंत्र को लोकतंत्र को जरूरी बनाता है। ठीक है, आप इस लाइन से कितना सहमत है? देखिए, लोकतंत्र जो है वो न्याय की मांग करता है। लोकतंत्र में शासक वर्ग से यानी राजा से हम न्याय की मांग कर सकते हैं। यदि जनप्रतिनिधि प्रतिनिधि लोगों की समस्याएँ जो हैं अगर उनके साथ न्याय नहीं कर पाता तो लोकतंत्र बेकार हो जाता है, बेमानी हो जाता है, उसका कोई मतलब नहीं रहता। अतः व्यक्ति की लोकप्रिय न्यायप्रियता जो है वो लोकतंत्र को संभव बनाती है। आप ये कह सकते हैं कि अन्याय के प्रति रुझान लोकतंत्र को जरूरी बनाता है, क्योंकि सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक न्याय को लोकतांत्रिक ढांचे के तहत ही प्रभावी ढंग से दूर कर सकते हैं और लोकतंत्र में सबको समान न्याय मिलना चाहिए, यही न्यायप्रियता लोकतंत्र को ज़रूरी बनाती है। फिर अगला देखिए आप, लोकतंत्र शासन का एक ऐसा तरीका है जो सुनिश्चित करता है कि हम जैसी सरकार के लायक हैं वैसी ही सरकार हम पर शासन करे। मतलब जैसी सरकार को हम डिज़र्व करते हैं वैसी ही सरकार की हम शासन करें। आप कितना सहमत हैं इस वाक्य से? तो देखिए कि ये विचार कुछ हद तक तो सही है कि हम जैसी जैसा राजा चाहते हैं, जैसा शासक चाहते हैं, जैसी सरकार हम चाहते हैं, वैसा ही हम पर शासन होता है। तो कुछ हद तक तो ये बात सही है, जनता जैसी होगी सरकार भी वैसी ही होगी। लेकिन लोकतंत्र एक ऐसी पद्धति है जिसमें यदि विकल्प उपलब्ध हो तो हम अपने से बेहतर लोगों को प्रतिनिधित्व करने का मौका दे सकते हैं। हम अपने से बेहतर लोगों को अगर ऑप्शन उपलब्ध हो, इलेक्शन में अगर दो पार्टियाँ हो, तो हम विकल्प मौजूद होने पर हम अपने से बेहतर लोगों को मौका दे सकते हैं। तो वर्तमान में ये जो विचार है ये वर्तमान के बारे में ही बोलता है। तो हमें अगर अच्छा राजा चाहिए तो हम बेहतर विकल्प चुन सकते हैं। समझ में आया? फिर देखो, लोकतंत्र की सारी बुराइयों को और अधिक लोकतंत्र से ही दूर किया जा सकता है। तो ये जो विचार है वो वर्तमान संदर्भ में बहुत उपयोगी है, क्योंकि हम जितने अधिक लोकतांत्रिक होंगे, जितने अधिक जागरूक होंगे, लोगों की सहभागिता और पारदर्शिता उतनी ही अधिक होगी हमारे लिए। इससे क्या होगा? इससे हमारा संघर्ष कम होगा और हमारे देश में शांति भी आएगी, समृद्धि भी आएगी। ठीक है, तो मैं इस लाइन से बिल्कुल सहमत हूँ। फिर आप आइए, अगला देखिए आप, अगला कार्टून में क्या प्रश्न है, बूझो तो जाने। ये कहता है कि इराक में अमेरिका और अन्य विदेशी शक्तियों की उपस्थिति में हुए चुनाव के समय ये कार्टून बना था। ये कार्टून क्या कहता है, इसमें डेमोक्रेसी को इस तरह क्यों लिखा गया है? तो सबसे पहले तो आप कार्टून देखिए, यह है कार्टून, देख रहे हैं आप, इसमें ये डेमोक्रेसी शब्द है। तो कार्टून में डेमोक्रेसी को इस प्रकार से एक टेढ़े खंबे के रूप में क्या कर रहे हैं ये लोग, तो इसको समझिए पहले कि ये कार्टून क्या कहता है और डेमोक्रेसी इस पर क्यों लिखा गया। तो बच्चों, पहली प्रश्न का जवाब आपका ये होगा कि ये कार्टून जो है वो हमें बता रहा है कि ये जो अमेरिकी सैनिक है, ये ये अमेरिकी सैनिक इराक शासन व्यवस्था को, इराक शासन व्यवस्था को सुधारने, सुधार करके, इराक शासन व्यवस्था को सुधार कर इराक में लोकतंत्र स्थापित करने की कोशिश कर रहे हैं ये अमेरिकी सैनिक। समझ में आया? इराक में लोकतंत्र को स्थापित करने की कोशिश कर रहे हैं ये अमेरिका के सैनिक। तो ये कार्टून हमको यही बताता है। इस कार्टून में डेमोक्रेसी शब्द आप देख रहे हैं, ये एक विशेष स्पेशल ढंग से लिखा गया है, क्योंकि कार्टूनिस्ट क्या कहना चाहता है? कार्टूनिस्ट कहता है कि इराक में अभी लोकतंत्र मजबूत नहीं है, अपने पैरों पर खड़ा नहीं है और इसको विदेशी सेनाओं द्वारा मदद मिल रही है खड़ा करने के लिए। विदेशी सेनाओं द्वारा इस लोकतंत्र को इराक में खड़ा करने के लिए विदेशी सेनाएँ मदद कर रही हैं, खड़ा किया जा रहा है। अभी इराक में इसे अपने पैरों पर मजबूती से खड़ा होने में टाइम लगेगा। ये जो टेढ़ा लग रहा है ना, ये मिलकर इसको सीधा करने की कोशिश कर रहे हैं, यानी इस समय लोकतंत्र मजबूत नहीं है इराक में। तो ये अमेरिकी सैनिक विदेशी सेनाओं की मदद लेके इसे इराक में एक मजबूत लोकतंत्र बनाने की कोशिश कर रहे हैं। समझ में आया आपको? फिर आप अगला कार्टून देखिए, ये चित्र देखिए आप, सीरिया का चित्र है। जब तक बाथ पार्टी की सदस्यता का फॉर्म भरकर उसकी सदस्यता सदस्य नहीं बनोगी तुम अंदर नहीं आ सकती। तो यहाँ बाथ पार्टी के लिए इसको सदस्यता का फॉर्म भरना पड़ेगा, ठीक है। और ये न्याय का चिन्ह लेकर खड़ी है। तो क्वेश्चन क्या है वो देखो। सीरिया पश्चिम एशिया का एक छोटा सा देश है, ठीक है। शासक बाथ पार्टी और कुछ सहयोगी पार्टियों को देश में राजनीतिक गतिविधियों की अनुमति है। क्या इस कार्टून को चीन और मैक्सिको में लागू किया जा सकता है? लोकतंत्र के माथे पर पत्तों से बने ताज का क्या महत्व है? तो अब आप सबसे पहले इसका आंसर सुनिए कि क्या इस कार्टून को चीन और मैक्सिको पर लागू कर सकते हैं? तो हाँ, बिल्कुल इस कार्टून को हम चीन और मैक्सिको पर लागू कर सकते हैं, क्योंकि चीन और मैक्सिको जो है वहाँ पर एक दल की सरकार है और सिर्फ एक राजनीतिक पार्टी ही यहाँ पर शासन करती है, अन्य दलों को राजनीति में भाग लेने की स्वीकृति नहीं है। तो ऐसी स्थिति में यहाँ पर जो है ये जो कार्टून, ये जो प्रश्न है वो यहाँ पर लागू किया जा सकता है। चीन और मैक्सिको में एक दलीय शासन व्यवस्था है, अतः यहाँ लागू कर सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि लोकतंत्र के माथे पर पत्तों से बने ताज का क्या मतलब है?
तो लोकतंत्र के माथे पर पत्तों से बने ताज का मतलब ये है कि जिस तरह एक वृक्ष के कई पत्ते होते हैं, उसी तरह एक ही राजनीतिक दल कई सहयोगी दलों की सहायता से सत्ता पर कब्जा बनाए हुए हैं। किसी दूसरी शाखा का न होना राजनीतिक दलों के लिए न होने का सूचक है। जब तक आपके कंपटीशन नहीं होगा, आपके साथ में कोई दूसरी पार्टी नहीं होगी, तब तक आपके उस एक दल का महत्व भी नज़र नहीं आएगा। अतः दूसरी शाखा का न होना अन्य राजनीतिक दलों के न होने का सूचक है। समझ में आया? फिर आगे देखो, अगला कार्टून क्या कहता है। अब आप ये चित्र देख रहे हैं, ठीक है, ये चित्र देख रहे हैं आप, ये एक बॉक्स बना हुआ है और ये यहाँ पर जो है एक, इसको आप चाकू कह सकते हैं, शस्त्र कह सकते हैं आप इसको, ठीक है। फिर आपका प्रश्न क्या है यहाँ पे, ये कार्टून देखकर आपको क्या लग रहा है? ये कार्टून जो है वो लातिनी अमेरिका के संदर्भ में बना हुआ है, ठीक है। क्या आपको लगता है कि पाकिस्तान पर ये फिट बैठता है? कुछ अन्य देशों के बारे में सोचिए जिन पर यह कार्टून लागू हो सकता है। क्या ऐसा कई बार हमारे देश में होता है? तो इस प्रश्न का जवाब सुनिए आप। ये पूछ रहा है कि क्या ये कार्टून पाकिस्तान पर फिट बैठता है? तो वही ये पाकिस्तान पर बिल्कुल फिट बैठता है, बिल्कुल सही जवाब है ये। इस कार्टून में हथियार के बल पर, ये देख रहे हैं आप, हथियार के बल पर लातिनी अमेरिका को लूटने का प्रोग्राम है इसमें। हथियार के बल पर बूथ को लूटने के दृश्य को दर्शाया गया। और ये लातिनी अमेरिका में क्या दर्शा रहा है? ये लातिनी अमेरिका में लोकतंत्र के अपहरण की को दर्शा रहा है कि वहाँ पर लोकतंत्र का अपहरण किया जा रहा है, ठीक है। अब हमारा प्रश्न है कि क्या ये पाकिस्तान पर फिट बैठता है? तो हाँ, ये बिल्कुल, क्योंकि पाकिस्तान के मुशर्रफ कालीन शासन पर बिल्कुल फिट बैठता है। क्यों? क्योंकि मुशर्रफ खुद सैनिक शासन से संबंधित था और सैनिक शासन ने लोकतंत्र का अपहरण कर लिया था, ठीक है। क्योंकि मुशर्रफ ने एक जनमत बनाया था और जनमत में अपना खुद का कार्यकाल बना लिया था, जो अपन पढ़ चुके हैं। तो ये क्या, इससे क्या साबित होता है कि वो जनतंत्र को, लोकतंत्र को, बूथ को लूट, हथियार के बल पे, बंदूक के बल पे लूटने की कोशिश कर रहा है, ठीक है। सेकंड क्वेश्चन क्या है कि कुछ अन्य देशों के बारे में सोचिए जहाँ पर यह कार्टून लागू हो सकता है। तो कुछ अन्य देशों के बारे में, जैसे उदाहरण सुनिए आप, जैसे इराक है, ठीक है, इराक है, चीन है, इराक है, चीन है, म्यांमार है, इन देशों में ये लागू हो सकता है, ठीक है, ये कार्टून। उसके बाद तीसरा क्वेश्चन है, क्या ऐसा हमारे बा कई बार हमारे देश में भी होता है? तो हाँ, ऐसी कई छोटी मोटी घटनाएँ हमारे देश में होती रहती है जब कुछ लोगों द्वारा इस प्रकार के दुष्कृत्य किए जाते हैं। तो बिल्कुल सही बोल रहा है ये। फिर देखिए, बिल्कुल सही जवाब है ये। और अगला देखिए, अब हमारा अगला प्रश्न जो है वो ये है कि जाने कहाँ कहाँ की बातें हो रही है, ठीक है, जाने कहाँ कहाँ की बातें हो रही है। क्या लोकतंत्र का मतलब सिर्फ सरकारों और शासनों से ही है? क्या हम अपनी लोकतांत्रिक व्यवस्था की बात कर सकते हैं? क्या हम अपने परिवार में लोकतंत्र की बात कर सकते हैं? क्या हम एक लोकतांत्रिक परिवार की बात कर सकते हैं? तो इसके जवाब में इसका आंसर सुनिए कि क्या लोकतंत्र का मतलब सिर्फ सरकार और शासन से है? तो नहीं, लोकतंत्र का मतलब जो है वो सिर्फ सरकार और शासन से नहीं है। लोकतंत्र जो है वो सरकार और शासन में जनता की सहभागिता से है तथा आर्थिक और सामाजिक न्याय से संबंधित बात करता है हमारा लोकतंत्र, ठीक है। फिर दूसरी बात क्या पूछता है कि क्या हम अपनी कक्षा में लोकतांत्रिक व्यवस्था की बात कर सकते हैं? तो बिल्कुल कर सकते हैं। लोकतांत्रिक व्यवस्था कैसे? कक्षा में जब हम मॉनिटर को चुनते हैं तो वो भी लोकतांत्रिक व्यवस्था के अंतर्गत ही आता है, ठीक है। तो इसका बेस्ट एग्जाम्पल है ये। फिर ये कह रहा है कि क्या हम परिवार में लोकतंत्र की बात कर सकते हैं? तो बिल्कुल, जब हम परिवार में अपने माता पिता भाई बहनों सबके साथ बैठ करके विचार विमर्श करते हैं तो ये भी लोकतंत्र का एक बहुत अच्छा उदाहरण है। क्या हम एक पारिवारिक लोक परिवार, लोकतांत्रिक परिवार की बात कर सकते हैं? तो बिल्कुल हाँ, हम एक लोकतांत्रिक परिवार की बात भी कर सकते हैं। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट जो है आपका वो है कार्टून। ये कार्टून लातिनी अमेरिका के लोकतंत्र के कामकाज से संबंधित है। लातिनी अमेरिका की बात है। इसमें सिक्कों की थैलियों का क्या मतलब है? राजनीति में थैली शाही की भूमिका के बारे में कार्टून बनाने वाला ये चित्र क्या कहना चाहता है? ठीक है, राजनीति में थैली शाहों की भूमिका क्या है? क्या इस कार्टून को भारत पर लागू कर सकते हैं हम? तो अब आप इसका आंसर सुनिए। सबसे पहले देखिए कि इस कार्टून में सिक्कों की थैली से क्या मतलब है। सिक्कों की थैली से मतलब है कि लोकतंत्र का जो निर्माण है, उसका जो विकास है, उसको करने में, लोकतंत्र के निर्माण को करने में बहुत पैसा खर्च होता है, है ना। और चुनाव के दौरान उसके स्वतंत्र और निष्पक्ष आयोजन पर सरकार, उम्मीदवारों तथा संबंधित दलों का, दलों द्वारा बहुत ज़्यादा मात्रा में खर्चा किया जाता है। तो बहुत पैसे खर्च होते हैं, बहुत पैसे खर्च होते हैं ना। तो सिक्कों की थैलियों का मतलब यही है कि जिसके पास पैसा है उसी की राजनीति में चलती है। नेक्स्ट है, राजनीति में थैली शाहों की भूमिका के बारे में कार्टून बनाने वाले का क्या कहना चाहता है? थैली शाहों की भूमिका मतलब आप समझ सकते हैं ये कहना चाहता है कि जिस राजनीति में जिसके पास पूंजी है, उसकी भूमिका सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण होती है। ठीक है, क्या इस कार्टून को हम भारत में लागू कर सकते हैं? हाँ, ये कार्टून हम भारत में भी लागू कर सकते हैं। ठीक है, फिर आप अगला देखिए। ये कार्टून सद्दाम हुसैन के शासन को उखाड़ फेंकने के बाद, है ना, सद्दाम हुसैन के शासन को उखाड़ फेंकने के बाद चुनाव से संबंधित है। उन्हें जेल में बंद दिखाया गया। यहाँ कार्टूनिस्ट क्या कहना चाहता है? इस कार्टून के संदेश और अध्याय में आए पहले कार्टून के संदेश की तुलना कीजिए। तो बच्चों, ये जो कार्टून है वो सद्दाम हुसैन के बारे में बात कर रहा है। शासन को उखाड़ फेंकने के बाद चुनाव हुए और सद्दाम हुसैन को जेल में बंद कर दिया गया था। तो क्या हुआ वो सुनिए। ये कार्टूनिस्ट जो बना रहा है चित्र, प्रत्येक व्यक्ति के वोट का जो महत्व है वो बता रहा है। इराक जो है, इराक में सद्दाम हुसैन की तानाशाही ख़त्म हो गई थी और उसके बाद वहाँ पर लोगों के पास अपना जनमत, अपना राजा चुनने का समय आ गया था। यानी एक व्यक्ति एक वोट और उसका मोल बताया जा रहा था कि हर व्यक्ति के वोट का मोल होता है। ये तानाशाही के ऊपर लोकतंत्र की विजय थी कि तानाशाही हर वक्त नहीं चलती है, लोकतंत्र की जीत निश्चित है। फिर इस कार्टून के संदेश और अध्याय में आए पहले कार्टून के संदेश की तुलना कीजिए। तो इस अध्याय में आए इस कार्टून से पहले कार्टून में यह संदेश दिया गया है कि पहले लोकतंत्र को सहारा देकर खड़ा करने की बात की गई थी, बाद में लोकतंत्र को मजबूत करने की बात की गई। किंतु इस कार्टून में कम, जो कार्टून बनाने वाला है उसने वोट देने के बात कही है, उसने प्रत्येक व्यक्ति के वोट का महत्व समझाया और ये बात लोकतांत्रिक मूल्यों को मजबूत करने की बात है। पहला कार्टून इस कार्टून को आगे की दिशा दिखाने का काम कर रहा है। समझ में आया आपको? फिर देखिए, एक और देखिए आप क्या कहना चाह रहा है ये।